नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अभीप्सा की पूरी टीम की तरफ से। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और हम क्या बातें कर रहे हैं आइए एक बार फिर से देखते हैं। हम लोगों ने इस, इस अध्याय से जुड़े हुए जितने भी डिस्कशंस थे वो सारे कर लिए थे। आज हम कहाँ खड़े हुए हैं, कक्षा बारहवीं की भौतिकी इस सीरीज में जो है हम एग्जाम सीरीज चला रहे हैं। अभीप्सा के प्लेटफॉर्म पे आपको हमारी सारी वीडियोस जो कि आप यूट्यूब में देख रहे हैं वो भी, और उसके अलावा यहाँ पर आपको माइंड मैप, माइंड मैप, उसके बाद में नोट्स और स्पेशल मेंटरशिप, ये सारी चीज़ें जो है हम आपको हमारे एप्लीकेशन में नज़र आती हैं। तो आप कोशिश करें कि आप ज़्यादा से ज़्यादा ये सारे वीडियोस जो है हमारे एप्लीकेशन में देख रहे होंगे। आपको ये हमारे प्ले स्टोर, मतलब गूगल के प्ले स्टोर में हमारा ये एप्लीकेशन मिल जाएगा। यहाँ से हम बात कर रहे हैं एग्जाम सीरीज मिशन 2023 की। अब देखिए, स्थिर विद्युत विभव एवं धारिता, इसके जितने भी थ्योरी पार्ट थे वो सारी चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस कर ली। आज की बारी क्या है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। एक और वीडियो आप लोगों ने इसके आ, मतलब इससे जुड़ा हुआ देखा है, लेकिन आज हम अति लघु उत्तरीय प्रश्नों के ऊपर फोकस करने वाले हैं। तो चलिए आइए, पेन कॉपी उठा लीजिए और बिल्कुल तैयार हो जाइए, क्योंकि हमारी जो है चर्चा वो बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। और उसका मुख्य कारण है कि ये सारे प्रश्न जो हम लोगों ने देखे हैं, ये सारे के सारे प्रश्न हमारे परीक्षाओं से उठाए गए हैं और अब हम ये डिस्कस करेंगे कि हम इनके उत्तर कैसे लिखें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देखिए, विद्युत विभव किसे कहते हैं और यह अदिश राशि है या सदिश राशि है। आप सीधा-सीधा सबसे पहला काम क्या करते हैं, सबसे पहले आपका कर्तव्य है कि आप सूत्र लिखें, V बराबर W बटा Q। इसके बाद में हमको क्या बताना है, यह आ, इसका जो है मात्रक बताएंगे। तो मात्रक के लिए क्या करेंगे, मात्रक के लिए देखिए W का मात्रक क्या है, W का मात्रक है जूल और आवेश का मात्रक है Q, तो ये होता है कूलम, ठीक है, कूलम्ब। तो हम क्या बोलेंगे कि प्रति एकांक आवेश द्वारा किए गए कार्य को विद्युत विभव कहते हैं। देखिए भाई, हम लोगों ने सूत्र लिखा और सूत्र के कारण हम अपना आ, उत्तर भी लिख पाएंगे। प्रति एकांक आवेश द्वारा किए गए कार्य को हम विद्युत विभव कहते हैं। इसका मात्रक जूल प्रति कूलम होता है। यह अब बताइए कार्य कैसी राशि है, कार्य एक अदिश राशि है। ये विद्युत आवेश कैसी राशि है, अदिश राशि है, तो विद्युत विभव भी एक अदिश राशि है।
हमको छत्तीसगढ़ 2007 में जो है ये प्रश्न पूछा गया था। आपको जो है ये प्रश्न दो नंबर के लिए पूछता है तो आपको इतनी सारी चीजें लिखना सफिशिएंट है। आप कोशिश करें कि जिसका आपको सूत्र पता है आप पहले सूत्र लिख दें, क्योंकि आपके सेंटेंस में जो है आपके हैंड राइटिंग के कारण, उसको लिखने के तरीके के कारण, आपके शब्दों के कारण, इन सारी चीज़ों के कारण नंबर मिल या कट सकते हैं। लेकिन जब आप सूत्र लिखते हैं तो यहाँ पर नंबर कटने की संभावनाएं शून्य हो जाती हैं। आगे बढ़िए और विद्युत विभव का एसआई मात्रक तथा विमीय सूत्र लिखिए। अभी अभी हम लोगों ने देखा कि विद्युत विभव W बटा क्यू होता है और यहाँ पर जो है जूल, जूल प्रति कूलम जो है इसका एसआई मात्रक हो जाएगा। वैसे ये जो है मात्रक है, एसआई मात्रक इसका होता है वोल्ट। और इसके बाद में विमीय सूत्र के लिए तो देखिए कार्य के लिए विमीय सूत्र क्या होता है, कार्य के लिए विमीय सूत्र होता है M L square T minus two. और आवेश के लिए विमीय सूत्र, सूत्र क्या होता है, ये होता है एम्पियर सेकेंड। तो इसको ऊपर लेके जाएंगे और ये बन जाएगा एम एल स्क्वायर और उसके बाद में T minus three A minus one. ये जो है विद्युत विभव के लिए विमीय सूत्र बन जाता है। चलिए आगे बढ़ेंगे और अब जो है हम हमारा अगला प्रश्न क्या है, किसी चालक की विद्युत धारिता से आप क्या समझते हैं और आ, इसका एसआई मात्रक भी लिखिए। विद्युत धारिता हमारे पास फिर से C बराबर Q बटा V और इसके बाद में जो है इसका जो है एसआई मात्रक लिखना है तो विद्युत धारिता का एसआई मात्रक होता है फैराड। हम क्या लिख सकते हैं, फैराड। अब क्या होता है, <coughs> ये सूत्र लिखा हुआ है, सूत्र से परिभाषा बनाइए। किसी चालक का विभव एक, एक वोल्ट से बढ़ाने के लिए आवश्यक आवेश की मात्रा को उसकी विद्युत धारिता कहते हैं। फिर से बोलिए, किसी चालक का विभव एक वोल्ट बढ़ाने के लिए आवश्यक आवेश की मात्रा को उसका, उसकी विद्युत धारिता कहते हैं। इसका जो है सही मात्रक फैराड है। और दूसरे तरीके से यहाँ देखिए, ये है कूलम और यहाँ पर है ये कूलम है, ठीक है, और कूलम और यहाँ वोल्ट है, तो कूलम प्रति वोल्ट भी हो सकता है, लेकिन इसको हम कहते क्या हैं, फैराड कहते हैं। तो <coughs> दोनों चीजें हम लोगों ने लिख दी। अब देखते हैं, क्या एक खोखले गोले की अपेक्षा समान त्रिज्या वाले ठोस गोले को अधिक आवेश दिया जा सकता है, जबकि दोनों का विभव समान है। हमको फिर से जो है पता है क्या कि C बराबर Q बटा V, अगर जो है दोनों का विभव समान होगा तो उनकी धारिता के ऊपर निर्भर करेगा कि उसके ऊपर कितना आवेश दिया जा सकता है। ये बात समझिए कि अगर दोनों का विभव बराबर है तो कितना आवेश दिया जा सकता है, ये उनकी विद्युत धारिता के ऊपर निर्भर करता है। अब हमको बात करनी है विद्युत धारिता की, तो एक गोले की जो है विद्युत धारिता होती है फोर पाई एप्सिलॉन नॉट और उसके बाद में आर, ये जो है उसकी विद्युत धारिता होती है। अब यहाँ पर यदि खोखला गोला हो या ठोस गोला हो, हमको पता है कि जब किसी धात्विक गोले में जो है हम आवेश डालते हैं तो कोई भी आवेश इसके अंदर नहीं रहता, सारा का सारा आवेश उसके बाह्य क्षेत्र मतलब बाह्य सतह पर जाकर बंट जाता है। इस प्रकार से यदि हमारा गोला ठोस हो या वो जो है खोखला गोला हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, दोनों की धारिता एक जैसी होगी। और यदि दोनों की धारिता एक जैसी है तो उनका आ, उनके अंदर डाले जा सकने वाले आवेश की मात्रा भी समान होगी। कब पूछा था? 2010 में। आइए आगे बढ़ते हैं। संधारित्र की धारिता का एसआई मात्रक बताइए और विमीय सूत्र लिखिए। संधारित्र की धारिता का एसआई मात्रक C बराबर Q बटा V, यहाँ से कूलम प्रति वोल्ट कह सकते हैं, लेकिन इसका जो है एसआई मात्रक होता है फैराड, ठीक है, और फैराड। और अब जो है अगली अगली बात क्या है, विमीय सूत्र लिखना है। तो आवेश क्या होता है? आवेश होता है एम्पियर प्रति एम्पियर सेकंड, ये आवेश के लिए होता है, आवेश होता है एम्पियर सेकंड। और वोल्ट क्या होता है? वोल्ट होता है, वोल्ट होता है <coughs> एम एल का वर्ग टी माइनस थ्री और ए। ये तो हम लोगों ने अभी अभी देखा, कहाँ देखा देखिए, M L square T minus three A minus one, M L T minus three A minus one. तो अब जो है यहाँ पर हो जाएगा एम ऊपर जाएगा तो एम की घात ऋण एक, एल ऊपर जाएगा तो एल की घात ऋण दो, टी ऊपर जाएगा, देखिए टी ऊपर जाएगा तो टी की घात हो जाएगा चार, और ये ए ऊपर जाएगा तो ए का वर्ग। तो इस तरीके से जो है हमको विद्युत विभव का, विद्युत धारिता का जो है विमीय सूत्र भी मिल गया। 2022 में पूछा गया प्रश्न है, मतलब हमको ध्यान देना चाहिए, ठीक है। आगे की बात करो, पृथ्वी के विभव को शून्य नहीं भैया, शून्य क्यों कहते हैं, शून्य क्यों माना जाता है? तो इसका जो है उत्तर क्या है, फिर से देखो, C बराबर फोर पाई एप्सिलॉन नॉट और आर। पृथ्वी का जो विभव है मतलब त्रिज्या है वो बहुत ज्यादा होता है, कितना, लगभग 6400 किलोमीटर होता है, ठीक है। तो लगभग 6400 किलोमीटर की त्रिज्या वाले पृथ्वी को जो है अगर हम एक चालक गोला मानेंगे तो उसकी धारिता जो है बहुत अधिक होती है। अब इसकी धारिता बहुत अधिक होने के कारण क्या होगा कि हम कितना भी आवेश डाल दें, इसमें कितना भी आवेश डाल दें, उसको एक वोल्ट उसकी, उसका विभव बढ़ाने के लिए उसका उसका विभव एक वोल्ट से बढ़ाने के लिए आवश्यक धारिता का जो हम मतलब आवश्यक <coughs> आवेश का मान बहुत अधिक होगा। इसलिए सामान्यतः क्या होता है कि पृथ्वी में जो है कितना भी आवेश डाल दो या पृथ्वी से कितना भी आवेश आप निकाल लो, उसकी उसके विभव में कोई अंतर नहीं आता। और इसलिए हम लोगों ने पृथ्वी के विभव को रेफरेंस के लिए शून्य मान लिया है। अब जब जो है हम विभव की बात कर रहे होते हैं तो पृथ्वी के विभव से जो है कम विभव वाले क्षेत्र को हम जो है ऋणात्मक विभव और पृथ्वी के विभव से अधिक विभव वाले जो है चालक को हम धनात्मक विभव का मान लेते हैं। ठीक है, तो अब धनात्मक एवं ऋणात्मक विभव का अर्थ पृथ्वी की तुलना में जो है हम बता सकते हैं। इसके अलावा एक और क्या तरीका है भाई, हमारे पास में एक सोर्स आवेश यानी कि स्रोत चार्ज Q है और स्रोत चार्ज Q पर जो है यदि हम एक धन, धनात्मक प्रेक्षण आवेश डालेंगे तो <coughs> बाह्य बल को कार्य करना पड़ेगा यहाँ तक आवेश डालने के लिए, और इसलिए जो है ये धनात्मक विभव होगा क्योंकि इसमें इसकी स्थितिज ऊर्जा में वृद्धि हो जाएगी। इसके विपरीत यदि हमारा जो है स्रोत आवेश धनात्मक होने की बजाय ऋणात्मक है, यदि हमारा स्रोत आवेश ऋणात्मक है तो यहाँ पर जो है बाह्य बाह्य बल को कोई कार्य नहीं करना पड़ेगा, ये स्वयं ही आकर्षित हो जाएगा। यहाँ से बल्कि इलेक्ट्रॉन निकालने में हमको कार्य करना पड़ेगा और इसलिए इसे हम ऋणात्मक विभव मानते हैं। तो कार्य आ, किसको करना पड़ रहा है और का, उसमें जो है आ, उसकी दिशा के कारण जो है हम इसमें धनात्मक या ऋणात्मक विभव मानते हैं। ये एक तरीका है सोचने का, और दूसरा तरीका है कि पृथ्वी के विभव की तुलना में धनात्मक या ऋणात्मक, उससे भी जो है हमारा काम चल जाएगा। आगे बढ़ते हैं, 2022 का प्रश्न है और 2022 का प्रश्न क्या है, एक समान रूप से आवेशित किसी चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और विद्युत विभव का मान क्या होगा। <coughs> देखिए, जब भी हम जो है गाउस का प्रमेय की बात करेंगे तो एक चालक हमने लिया और इस चालक के <coughs> इस चालक पर जो है जब हम आवेश देते हैं तो सारा का सारा आवेश जो है इसकी सतह पर आकर इकट्ठा हो जाता है। ऐसी स्थिति में जो है क्या होगा कि जब हम इस पर जो है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना करेंगे, कहाँ, इसके अंदर वाले हिस्से में, तो इसके आंतरिक हिस्से में जब जो है हम गाउसीय पृष्ठ की कल्पना करते हैं तो गाउसीय पृष्ठ द्वारा घेरा गया कुल आवेश शून्य होता है और इसलिए यहाँ पर विद्युत विभव का मान भी, मतलब विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो है वो भी शून्य हो जाती है। इसके बाद में हम विभव प्रवणता की बात करेंगे। विभव प्रवणता E का मान होता है ऋण डी वी बटा डी एल। अब यहाँ पर आप मानिए कि यदि E का मान शून्य है तो मैं यहाँ से तिर्यक गुणा करूं तो E गुणा डी एल का मान भी शून्य हो जाएगा, इसका मतलब डी वी का मान भी शून्य हो जाएगा। और डी वी का मान शून्य होने का अर्थ है कि V2 माइनस we का मान शून्य है या फिर V2 V1 के बराबर है। ऐसी स्थिति में हम क्या देखते हैं कि जो भी हमको विद्युत विभव का मान इसके पृष्ठ पर मिलेगा उसके अंदर के विभव का मान भी अपरिवर्तित यानी कि उतना ही रहेगा। यदि ऐसी स्थिति आती है तो हम ग्राफ बनाएंगे, पहला ग्राफ बनाएंगे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और त्रिज्यीय दूरी r के लिए। तो यहां हम देखेंगे कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो है वो त्रिज्या r तक पहुंचने, जब तक हम त्रिज्या r तक नहीं पहुंच जाते उसके अंदर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य होती है। जैसे ही हम r पर पहुंचते हैं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का कुछ मान मिलता है और उसके बाद में क्योंकि हमको पता है कि E जो है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है D के वर्ग के बराबर, इसलिए यहाँ पर हमको इस तरीके से ग्राफ मिलता है। जबकि अगर हम यही ग्राफ जो है किसके लिए बनाएं, हम विद्युत विभव और त्रिज्या के लिए बनाएं, तो हम क्या देखेंगे कि इसके अंदर विद्युत विभव का मान एक बराबर होता है। कब तक? जब तक हम त्रिज्या r तक नहीं पहुंच जाते, यानी कि इसकी बाह्य सतह पर नहीं पहुंच जाते। यहां से अब जो है विद्युत विभव का मान कम होने लगता है। तो ये जो है दोनों ग्राफ में अंतर है। यहाँ हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य पाते हैं जबकि विद्युत विभव अंदर एक समान बना रहता है। आगे बढ़ेंगे। अब जो है इसके बाद में हम क्या देखेंगे कि हम लोगों ने पूर्व प्रश्नों के बारे में भी चर्चा कर ली, हम लोगों ने इस अध्याय के बारे में भी चर्चा कर ली। अगला वीडियो जो आपको देखने के लिए मिलेगा वहां हम अब अगले अध्याय की ओर जा रहे होंगे। आप ध्यान रखें कि ये फास्ट ट्रैक रिवीजन है, मतलब चीज़ों को जल्दी जल्दी जो है हम खत्म करने का प्रयास करेंगे। यदि अभी भी आपको जो है इस अध्याय से जुड़ी हुई चीज़ों को याद रखने में कोई समस्या हो रही है या आप चिंतित हैं कि आप परीक्षा के दिन इतने सारे कंसेप्ट एक साथ कैसे याद करेंगे, तब आपको यहाँ पर समाधान ये है कि आप हमारे एप्लीकेशन में जब आते हैं तो वहाँ आपको माइंड मैप देखने के लिए मिलता है और ये माइंड मैप ऐसा है जहाँ एक ही नज़र में आप पूरी चीज़ें सीख जाते हैं। तो आप देरी मत कीजिए, प्ले स्टोर से हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए और वहां से ये पढ़ाई कंटिन्यू करने का प्रयास करें। यदि आप यूट्यूब में ये वीडियो देख रहे हैं तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि आपके पास में आपकी तैयारी को ट्रैक करने और दोस्तों के साथ में कंपटीशन बनाए रखने के लिए एक अच्छा सुनहरा अवसर बना रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।